Hello friends, welcome to my channel. आज हम पेशवाई नौवारी साड़ी की मैचिंग पर्स बनाने वाले हैं। इसके लिए मैंने 15 इंच लंबा और 9 इंच चौड़ा कपड़ा लिया हुआ है। एक और मैंने डबल बॉर्डर लगा ली है और इसी नाप का मैंने अस्तर का कपड़ा भी काटा हुआ है। अब अस्तर का एक और टुकड़ा मैंने काटा हुआ है, जिसे दोनों ओर से दो दो बार फोल्ड करके मैंने सिलाई लगा ली है और इसे दूसरे अस्तर के कपड़े पर बिल्कुल बीच में रखना है। चौड़ाई में ये इसी बराबर है, लेकिन लंबाई में ये 11 इंच है। अब इसे बिल्कुल बीच में रखकर एक सिलाई बीच में लगा लेनी है, एक सिलाई इस तरह से लगा लेनी है और साइड में से भी इसे सिलाई लगा लेनी है। सिलाई लगाने के बाद ये इस तरह से चार जेबें बन गई हैं और इस तरह फोल्ड करने पर एक जेब बीच में भी बन जाती है। अब इस पर हमें ये कपड़ा उल्टा रखना है और फिर दोनों ओर से सिलाई लगा लेनी है। फिर इसे पलटा लेना है। पलटाने के बाद इस ओर जेबें हैं और इस ओर सीधा वाला भाग है। अब दोनों ओर से सिलाई लगा लेनी है। इसके बाद अस्तर वाले भाग पर हमें चेन को सीधा रखना है। जिस ओर से गुटका है बिल्कुल सीधा रखकर अस्तर के भाग पे सिलाई लगा के जोड़ देना है। फिर इस चेन को खोलना है और दूसरा पल्ला इस तरह रखकर यहाँ भी हमें सिलाई लगा लेनी है। ये मैंने तीन इंच चौड़ी पट्टी ली हुई थी, जिसे फोल्ड करके मैंने सिलाई लगा ली है और लंबाई में ये पट्टी पचपन इंच की यानी फिफ्टी फाइव इंच की है। अब इसका दूसरा सिरा जहाँ पर हमने सिलाई लगा के इसे बंद किया हुआ है, उस ओर से हमें इसे पलटाना है। इस तरह से फोल्ड करके थोड़ा इसे अंदर की ओर धकेलना है। यहाँ मैंने पेचकस की मदद से इसे पलटाया है। चेन में मैंने दोनों ओर दो दो सिलाई लगाई है, एक सिलाई थोड़ी दूर से और एक सिलाई थोड़ी पास से। इसके बाद पर्स को उल्टा कर लेना है और जो हमने डोरी बनाई हुई है उसका एक सिरा चेन के एक ओर और दूसरा सिरा चेन के दूसरी ओर रखना है। इसके बाद दोनों ओर से सिलाई लगा लेनी है और फिर इसे पलटा लेना है और ये हमारा पांच जेबों वाला पर्स तैयार हो जाता है। अब यदि आप चाहें तो इसे ऐसे ही रहने दें या फिर इसके सामने वाले भाग पर हम कुछ डेकोरेट कर सकते हैं। यहाँ मैंने एक बो बना लिया है और जिस पर मैंने गुलाब का फूल बनाया है। अगर आप ये फूल बनाना सीखना चाहते हैं तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी हुई है।